पहले आज क्लास को स्टार्ट करने से पहले आपके सामने में ही आंसर पेज रख दिया गया है, क्योंकि पिछले लेक्चर में हमने वर्नर्स थियरी के कुछ क्वेश्चंस दिए थे आपको सॉल्व करने, हंड्रेड एंड समथिंग कुछ नंबर था, तो वो सारे आंसर्स इसमें हैं, वो सीरियल नंबर वाइज। अब पॉइंट है इसमें एक्सरसाइज वन जो है वो आपका जेईई मेन और नीट लेवल वाला है, ये जो आप देख रहे हैं ये मेन और नीट लेवल वाला है। और एक्सरसाइज टू जब आप सॉल्व करेंगे टू और थ्री इधर, तो ये एडवांस्ड लेवल है। तो इसमें मैंने वो क्लियर रखा। अब आपको हमने जैसे वर्नर्स थियरी के क्वेश्चन दिए तो आप इससे आंसर्स को क्रॉस चेक कर लेंगे। अब जैसे मैं अगला कोई आज के लेक्चर में या इससे आगे के लेक्चर में जो कुछ भी मैं दूंगा, फिलहाल इस असाइनमेंट का इसमें अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं 235 यहाँ है और फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर वन से आगे बढ़ते बढ़ते 78 तक यहाँ है, तो मतलब 350 से ज्यादा, मतलब 400 के अप्रॉक्स आसपास इसमें क्वेश्चंस हैं। तो काफी सफिशियंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं प्रैक्टिस के लिए जो आपको कंप्लीट कोऑर्डिनेशन में करना है। अगर आप जेईई एडवांस्ड के प्रिपरेशन में हैं तो आप इन एक्सरसाइज को बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं। अगर जेईई मेन और नीट के प्रिपरेशन में है तो ये हर हाल में, लेकिन अगर जेईई मेन और नीट के प्रिपरेशन में आप अच्छे रैंक लाना चाहते हैं तो मेरा पर्सनल सजेशन है आप इनको भी सॉल्व करें, क्योंकि inorganicchemistry में ऐसा अक्सर होता है कि जेईई मेन और नीट जो है वो जेईई एडवांस्ड के क्वेश्चंस को एकदम एकदम साफ साफ पूछ लेते हैं। तो कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्चुअल चीजें आपकी पढ़ी हुई चीजें रिवाइज होगी अच्छे से और कॉन्सेप्ट स्ट्रेंथन होगा, इसलिए मेरा पर्सनल सजेशन होगा मेन नीट वाले लोग भी इसको सॉल्व करें। हाँ, मैं डेफिनेटली मैं पढ़ाते वक्त बोल भी दूंगा कि ये वाले क्वेश्चंस छोड़ सकते हो मेन नीट वाले, लेकिन मैंने फिर भी आंसर्स आज दे दिया है। तो चलिए पेज नंबर वन में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आज का टॉपिक क्या अपना क्लासिफिकेशन Of Ligands, मतलब हम लोग लिगेंड्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं पेज नंबर टू। लिगेंड्स, लिगेंड्स का जो मामला है, लिगेंड को अलग-अलग थियरी ने अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया है, लिगेंड का रोल अलग-अलग लेवल पे डिफाइन किया है। ठीक है, अब इसी बात को समझना है किस थियरी के अकॉर्डिंग लिगेंड क्या है। जैसे मैं बोलूं कि आराम से सुनेंगे आप, मैं बोलूं कि वर्नर्स थियरी भी है आपके पास, जो जो थियरी आपको पढ़ने मैं उनका नाम लिख रहा हूं। इसके बाद जो आपको पढ़ना है वो लुईस थियरी पढ़ना है, लुईस लैंगमुअर थियरी है।
या लुईस थियरी के नाम से भी फ़ेमस है। इसके बाद जो पढ़ना है वो पढ़ना है वैलेंस बॉन्ड थियरी, और इसके बाद जो थियरी पढ़ना है वो पढ़ना है क्रिस्टल फ़ील्ड थियरी। इतने थियरीज हम लोगों को पढ़ने हैं, चार थियरी। हालाँकि ऐसा नहीं है कि कोऑर्डिनेशन में यही चार थियरी है मेरे भाई, और भी थियरीज हैं, जैसे लुइस लैंगमोर थियरी के बाद जर्गनसन चेन थियरी आया था एक, Jorgensen chain theory. Crystal field theory के बाद लिगैंड फ़ील्ड थियरी आता। तो थियरीज और भी हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में यही चार थियरी पढ़ने हैं। इफ़ेक्टिव एटॉमिक नंबर जो थियरी है वो इसी थियरी का एक्सटेंशन है, लुइस लैंगमर थियरी का, इसलिए उसको कोई थियरी हम लोग नहीं बोल रहे। अब इन चारों थियरी में लिगैंड के बारे में अलग अलग बातें हैं, आइए अच्छे से समझते हैं। सबसे पहला मैं अगर वर्नर थियरी की बात करूँ, ठीक है, वर्नर थियरी के हिसाब से लिगैंड क्या है, तो वर्नर थियरी के हिसाब से लिगैंड में कोई no metal ligand bonding defined, हमने पढ़ा भी है, no ligand metal bonding defined, किसी भी तरीके का बॉन्डिंग डिफाइन नहीं किया गया था। सिर्फ़ इसमें two degree valency associated with ligand, ligands के साथ एक तरीके की वैलेंसी जुड़ी होती है। वर्नर्स थियरी में हमने पढ़ा है टू डिग्री वैलेंसी, और one degree valency central metal के साथ जुड़ी होती है, oxidation state, stock notation clear होगा। तो वर्नर के अकॉर्डिंग लिगैंड का जो है वो यही है कि एडिशन कंपाउंड फॉर्म कर रहा है। लिगैंड एक सब्सटेंस है जो आपके मेटल के साथ, मेटल आयन के साथ या मेटल आयन के कंपाउंड के साथ या उसके सॉल्ट के साथ एक एडिशन कंपाउंड फॉर्म कर रहा है। तो कोई यहाँ पर बॉन्डिंग डिफाइन उन दिनों नहीं की गई थी, उसके लिए एक स्पेशली एक two degree valency, coordination number, secondary valency वही लिख दिया गया था, उसी पॉइंट पर बातें हुई। तो इसमें चलो कुछ नहीं। अब आ जाओ लुइस लैंगमर थियरी। इनके अकॉर्डिंग लिगैंड ऐसा सब्सटेंस है जो अपना लोन पेयर सेंट्रल मेटल को देता है, मतलब ligands behave as Lewis base, behave as, आराम से सीखोगे, Lewis base. Ligand Lewis base की तरफ़ बिहेव करता, मतलब सेंट्रल मेटल को आपका ligand lone pair donor substance है। क्या है? लोन पेयर डोनर सब्सटेंस जो लुइस बेस में होता है।
तो इनके अकॉर्डिंग लिगेंड कैसा सब्सटेंस है जो लोन पेयर दे सकता हो, लिगेंड कैसा सब्सटेंस है इनके अकॉर्डिंग जो लोन पेयर दे सकता हो। ये थियरी भी हम लोगों को बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना। सबसे ज्यादा हम लोगों के सिलेबस में वैलेंस बॉन्ड थियरी है, सबसे ज्यादा हम लोगों के स्टैंडर्ड पर वैलेंस बॉन्ड थियरी है। इनके अकॉर्डिंग भी बातें यही हैं, थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है, आ जाइए। According to valence bond theory, इस पे थोड़ा सा अच्छे से लिखना है। Ligands are the substances, ligands are the substances capable to contribute or coordinate their electron pairs. Lone pair की जगह इलेक्ट्रॉन पेयर्स आ गया, ठीक है, uh, to vacant hybrid atomic orbital of central metal. अच्छे से देख लो क्या बोला हमने दोस्त। हमने बोला वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग लिगेंड्स वैसा सब्सटेंस है जो सक्षम है, कैपेबल है कोऑर्डिनेट करने में, देने में अपने इलेक्ट्रॉन पेयर्स को, इलेक्ट्रॉन है ये, अपने इलेक्ट्रॉन पेयर्स को, लोन पेयर नहीं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स को, किसको, vacant hybrid atomic orbital of central metal. मैं दिखा रहा हूं पेज नंबर 3। वैलेंस बॉन्ड थियरी क्या कहती है, अच्छे से आ जाए समझे। वैलेंस बॉन्ड थियरी कहती है कि सेंट्रल मेटल के पास वैकेंट, सिर्फ वैकेंट नहीं, वैकेंट हाइब्रिड एटॉमिक ऑर्बिटल होनी चाहिए। मतलब इसकी हाइब्रिडाइजेशन कुछ होनी चाहिए, या तो sp हो, sp2 हो, sp3 हो, d3s हो, dsp2 हो, sp3d हो, dsp3 हो, sp3d2 हो, d2sp3 हो, वगैरह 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 वगैरह। मतलब ये जो ऑर्बिटल है ये वैकेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल है। हाइब्रिड समझ रहे हो ना, जिसका हाइब्रिडाइजेशन किया आपने, ये वैकेंट हाइब्रिड एटॉमिक ऑर्बिटल है। और इस वैकेंट ऑर्बिटल में लिगेंड वैसा सब्सटेंस है जो अपना इलेक्ट्रॉन पेयर कोऑर्डिनेट करेगा, सिग्मा कोऑर्डिनेशन। सिग्मा कोऑर्डिनेशन मतलब अपना ये, अब लिगेंड के पास क्या है, ध्यान से, अवेलेबल और donatable, donatable pair of electrons. अच्छे से देखिएगा दोस्त, मजा आएगा, ठीक है। डोनेटेबल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो लिगेंड कैसा सब्सटेंस है जिसके पास अवेलेबल या डोनेटेबल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है और ये सेंट्रल मेटल के वैकेंट, सिर्फ वैकेंट नहीं बोलना, वैकेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल में अपना इलेक्ट्रॉन उसके साथ शेयर करेगा एक्सियल ओवरलैप के थ्रू। एक्सियल ओवरलैप मतलब ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है वो सिग्मा कोऑर्डिनेशन है, क्योंकि कोऑर्डिनेट दो तरह का होता है, एक सिग्मा कोऑर्डिनेशन, एक pi coordination. Pi coordination lateral overlap में होता और सिग्मा कोऑर्डिनेशन एक्सियल ओवरलैप में होता। तो ये किसकी बातें कर रहा है? कोऑर्डिनेट। सर आप इसको समझा सकते हो? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल समझा सकता हूं। देखो, एक होता है सिग्मा कोऑर्डिनेशन और एक होता है पाई कोऑर्डिनेशन। ये बैक बॉन्डिंग में देखने को आपको मिलता है पाई कोऑर्डिनेशन, ठीक है। जैसे आप बैक बॉन्डिंग कोई करवाते हो, सीओ हमने पढ़ाया आपको पीछे एमओटी वाले लेक्चर को जरा देखो, तो इसके पास पेयर है और इसके पास वैकेंट है, तो आपने कैसा कोऑर्डिनेशन करवाया? पाई ना। और सिग्मा कोऑर्डिनेशन जो अभी आपने किया बहुत जगह, मान लो कि NH3 के पास BF3 ले लो, BF3 के पास वैकेंट एटॉमिक ऑर्बिटल है और NH3 के पास लोन पेयर होता है, तो यहां पर कौन सा कोऑर्डिनेशन करवाते हो? सिग्मा। तो कोऑर्डिनेशन दो तरह के होते हैं, एक सिग्मा और एक पाई। इसमें कैसा ओवरलैप होता है? एक्सियल ओवरलैप। और इसमें दोस्त कैसा ओवरलैप होता है? सर लैटरल ओवरलैप होता है ना, इसमें लैटरल ओवरलैप और उसमें एक्सियल ओवरलैप। अच्छे से देखें तो लिगेंड कैसा सब्सटेंस है जिसके पास डोनेटेबल, अब ये लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमने ये नहीं कहा कि बस उसके पास पेयर होना चाहिए, हमने ये बोला कि उसके पास डोनेटेबल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए। डोनेटेबल का मतलब क्या है? खुद के पास कमी ना हो। डोनेटेबल का मतलब क्या हुआ? वो पेयर ही वो दे सकता है, तभी वो पेयर दे सकता है जब खुद के पास कमी ना हो। ऐसा नहीं है कि कहीं पे पेयर है तो दे दिया, ऐसा नहीं होता, वो लिगेंड नहीं हो सकता। फिर बोलोगे सर क्या बोलने का मतलब है? बोलने का ये मतलब है आपके जेब में सिक्का होता, क्वाइन होता, आप भिखारी को निकाल के दे देते हो, आप किसी निडी निडी पीपल को ले जाके दे देते हो, भिखारी के कटोरे में आपसे ज्यादा सिक्का होता, क्या वो देने लायक है? समझ में आ रहा ना? तो सारे पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो दिख रहे हैं सारे के सारे डोनेटेबल नहीं है, कुछ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स डोनेटेबल हैं जहां पर खुद पहले कमी ना हो। क्लियर है? लेकिन जिसको खुद की कमी है भिखारी वो दूसरे को नहीं दे सकता, वो डोनेटेबल नहीं है। मतलब जहां इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी खुद है, अगर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है भी तो वो नहीं दे सकता। सर एग्जांपल के तौर पे दिखा दोगे? बिल्कुल दिखा दूंगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपने अमोनिया लिया, अमोनिया, तो अमोनिया आपका, अमोनिया के पास पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है और no electron deficiency, octet complete है।
नो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी, क्लियर है? इसीलिए ये लिगेंड होगा, ये मेटल को दे सकता है ये पेयर। सर दूसरा एग्जांपल ऐसा दो जिसमें नहीं दे सकता, CCl2 ले लो, CCl2 ले लो। अब आप इसके पास देखो, डाइक्लोरोकार्बिन जो आप बोल रहे हो, इसके पास आप देखिए बेटा, क्या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है या नहीं? बिल्कुल है, इलेक्ट्रॉन की कमी है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो जब ये खुद इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो क्या ये अपना पेयर दे सकता है? बोलो, क्या ये अपना पेयर दे पाएगा किसी को? हरगिज नहीं दे सकता है। नो लिगैंड बिहेवियर। अच्छे से समझ में आ गया, इसीलिए हमने बोला कि डोनेटेबल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अच्छे से देखो, अब अगला पॉइंट आपका ये तो क्लियर हो गया कि हमेशा लोन पेयर हो वो दे दिया जाए, जरूरी नहीं है। उससे पहले यह भी देखना है कि आपका वो पेयर डोनेटेबल है, मतलब खुद के आपके पास कमी नहीं। सेकंड पॉइंट क्या है, हमने कहीं भी लोन पेयर नहीं लिखा है, हमने कहीं भी क्या नहीं लिखा है, लोन पेयर नहीं लिखा है, हमने लोन पेयर कहीं नहीं लिखा है। जबकि इससे पिछला जो थियरी था लुईस थियरी, इसमें लोन पेयर था। लेकिन जब यही वैलेंस बॉन्ड थियरी आप पढ़ रहे हो तो यह कह रहा है कि नहीं, किसी भी तरीके का पेयर दिया जा सकता है, वो लोन पेयर नहीं हो। सर और कैसा पेयर हो सकता? बिल्कुल हो सकता, मैं दिखा रहा हूं आपको, ध्यान से देखें। C2H4 as ligand in valence bond theory. Valence bond theory में C2H4 अब लिगैंड की तरह बिहेव कर रहा है। देखिए कैसे, आपके सेंट्रल मेटल के पास, ठीक से देखो, हमने आपको एक कॉम्प्लेक्स दिखाया था, याद करो, जिसेज सॉल्ट, हमने बोला था, फॉर्मूला भी हमने करवाया था K P T C L three C two H four. हमने बोला था कि इसको याद रखें इस फॉर्मूले को नाम के साथ, क्योंकि आपसे पूछा जाता है जिसेज सॉल्ट की कहानी। तो जिसेज सॉल्ट, आराम से आ जाओ। प्लैटिनम कितने प्लस में है देख लो, plus one minus one into three zero, तो बेटा क्या आ गया, प्लस टू। क्लियर है? तब ना टू वन थ्री तो माइनस थ्री, तो प्लैटिनम टू। अब आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा प्लैटिनम टू प्लस का कोऑर्डिनेशन नंबर, सर हमने क्लियर पढ़ा है चार, मतलब चार कोऑर्डिनेशन नंबर, मतलब चार चीजों से वो घिरा हुआ है। ध्यान से आज देखो, अब नाउ ये आपका के प्लस, तो बाकी पर माइनस, देखो कैसे माइनस, प्लैटिनम पर टू प्लस, ठीक से देखो। अब तीन क्लोराइड, क्लोराइड के पास पेयर है कि नहीं?
पेयर दिया गया। कहां पे? वैकेंट ऑर्बिटल में। क्लोराइड के पास सर चार पेयर है। क्लोराइड के पास कितने पेयर्स होते हैं? चार ने बेटा, सात वैलेंस खुद के और एक माइनस के कारण आठ वैलेंस, सही है। तो ये भी क्या करेगा, इसके वैकेंट ऑर्बिटल में एक पेयर फिर दिया गया। आ जाओ, फिर एक वैकेंट में कोऑर्डिनेशन नंबर चार, आराम से सीखेंगे आप और एकदम सीखेंगे, बिल्कुल घबराना नहीं है और वीडियो से हटना नहीं है। फिर एक पेयर दिया गया, क्लियर है। अब क्या सी टू एच फोर के पास पेयर है? सोचो, बिल्कुल नहीं है। लेकिन सी टू एच फोर के पास पाई इलेक्ट्रॉन है, सी टू एच फोर के पास पाई है, पाई लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन है। पाई लूजली हेल्ड होता है, वो बीच में नहीं होता, ऊपर नीचे डिलोकलाइज। ये ले लो, क्लियर है। ये क्या है? पाई इलेक्ट्रॉन है, ध्यान से, यही दिया गया उसको। तो क्या ये बोला, मैंने जिसे सॉल्ट की आपको बॉन्डिंग दिखाई, क्या ये अब बेटा बोल सकते हो इस पर माइनस, क्यों माइनस? टू प्लस थ्री माइनस, ये न्यूट्रल तो one minus, two plus three minus one minus. तो मेरा ये कहना है, क्या तुम इस बात की गारंटी ले सकते हो कि लिगेंड हमेशा लोन पेयर ही दे? क्लियर है? लिगेंड हमेशा लोन पेयर ही दे, क्या ये गारंटी ली जा सकती है? बिल्कुल नहीं। यहां लोन पेयर दिया, लोन पेयर दिया, लोन पेयर दिया, लेकिन यहां क्या दिया? पाई। जरा ध्यान दे, अगर मैं बोलूं कि इस बॉन्ड का नेचर क्या है, ये कौन सा बॉन्ड है, बोलोगे सर ये पाई बॉन्ड है, लेकिन सर अभी तो आपने बोला थोड़ी देर पहले कि ये जो कोऑर्डिनेशन होना चाहिए that should be sigma coordination. तो मैं कहां कह रहा हूं कि सिग्मा कोऑर्डिनेशन नहीं है, ये कोऑर्डिनेशन सिग्मा है। सिग्मा कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है एक्सियल ओवरलैप। क्या मतलब होता है? एक्सियल ओवरलैप, सामने से ओवरलैप, सिग्मा बॉन्ड की तरह सामने से। तो ये पाई इलेक्ट्रॉन आया है, अनडाउटेबली आया है, लेकिन सामने से आया है, सिग्मा की तरह आया है। लेकिन ये हाई पाई, क्यों पाई है? क्योंकि सी टू एच फोर का वो पाई बॉन्ड है। तो ये बॉन्ड है पाई, बॉन्ड पाई, लेकिन कोऑर्डिनेशन सिग्मा। बहुत क्लियर रखो कॉन्सेप्ट, लोगों का उलझा उलझा रहता, बहुत उलझा रहता, मालूम नहीं रहता ये सब चीज क्लैरिटी के साथ।
उसको बस पाई बॉन्ड, पाई मतलब कुछ पूछो कोऑर्डिनेशन कौन सा तो पाई, ओवरलैप कौन सा तो लेटरल, पूछ के देख लो, लगाओ गूगल पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, देखो धड़ल्ले से चल रहा है क्या। तो लोग इसको क्या बोलेंगे, पाई बॉन्ड। उससे पूछो कैसा ओवरलैप, बोलेगा लेटरल ओवरलैप। भैया कहाँ लेटरल ओवरलैप है दिखा दे, कहाँ लेटरल ओवरलैप है, सामने से ओवरलैप है, लेटरल है ही नहीं। तो लेटरल ओवरलैप नहीं है, ये एक्सियल ओवरलैप है। पाई बॉन्ड है, सिग्मा कोऑर्डिनेशन है, एक्सियल ओवरलैप है। तो इसी वजह से दोस्त हमने क्या डिफाइन किया, अच्छे से देखिए वैलेंस बॉन्ड थियरी, फिर से बैक पेज में जाके मैं दिखा रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट भी साथ में लेते जाएँगे। ये तो पेज वन था, आपने इसका स्क्रीनशॉट लिया होगा। अब पेज टू में हमने दिखाया कि वर्नर्स थियरी के अकॉर्डिंग कुछ लिगैंड की खास बातें नहीं है। लुईस थियरी के अकॉर्डिंग लिगैंड बस लोन पेयर देने वाला सब्सटेंस है। वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग लिगैंड ऐसा सब्सटेंस है जो सक्षम है अपना इलेक्ट्रॉन पेयर देने में, किसको, vacant hybrid orbital of central atom, लेकिन इलेक्ट्रॉन पेयर्स। क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर्स इसलिए क्योंकि कई बार ये लोन पेयर होते हैं और कई बार पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जो हमने नेक्स्ट पेज में आपको दिखाया कि भाई देख लो ये कई बार लोन पेयर तो कई बार पाई इलेक्ट्रॉन के भी पेयर हो सकते हैं। आपको अच्छे से हमने क्लियर किया। इसीलिए ligands are the substances capable to donate, capable to share, capable to contribute, capable to coordinate their electron pairs, lone pair as well as pi electron pairs with या टू सेंट्रल मेटल एटम या to vacant hybrid orbital of central metal atom. तो चलिए बेटा, हमने आपको वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग बताया। हमने ये भी बोला कि सबसे इंपॉर्टेंट बॉन्डिंग थियरी हमारे सिलेबस में कोऑर्डिनेशन में वैलेंस बॉन्ड थियरी है। मतलब ये है, अगर नहीं कुछ बोला जाए लिगेंड के बारे में और पूछा जाए लिगेंड क्या होता है, तो अपन वही बात बोलेंगे जो वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग होता है। आप वर्नर के अकॉर्डिंग जो होता है वो नहीं बोलेंगे, लुईस के अकॉर्डिंग जो होता है नहीं बोलेंगे, और ना ही सीएफटी क्रिस्टल फील्ड थियरी के अकॉर्डिंग जो होता है वो भी नहीं बोलेंगे। अब मैं ये बोल देता हूं अगले पेज में, पहले क्रिस्टल फील्ड थियरी के अकॉर्डिंग क्या होता है, जरा ध्यान दें। नेक्स्ट पेज नंबर फाइव, अगर आप according to crystal field theory बात करें, हालाँकि आगे पढ़ेंगे ये सब, लिगेंड्स क्या है, इसके हिसाब से metal ligand, metal ligand bond is purely ionic, <laughs> purely ionic.
ना ही किसी तरीके का नो हाइब्रिडाइजेशन नो ओवरलैपिंग, ना ही किसी तरीके का हाइब्रिडाइजेशन, ना ही किसी तरीके की ओवरलैपिंग। इनका कहना है लिगेंड पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करता है, मतलब मेटल और लिगेंड की जो बॉन्डिंग है, अगर लिगेंड पर नेगेटिव चार्ज है तब भी कूलम्बिक अट्रैक्शन ये खींच रहा अपने तरफ, अगर लिगेंड न्यूट्रल है, न्यूट्रल है तो इस पर डेल्टा माइनस होगा, पोलर होगा। ये हो गया नेगेटिव लिगेंड। कैसा हो गया ये? नेगेटिव लिगेंड। जैसे, जैसे बेटा Cl minus, Cn minus, negative charge वाला। और ये कौन सा हो गया यहां पे? न्यूट्रल डायपोलर लिगेंड। अगर न्यूट्रल है तब नेगेटिव चार्ज कैसे आएगा? तो कहता है न्यूट्रल डायपोलर लिगेंड, मतलब दैट इज जिसका dipole moment greater than zero हो। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अमोनिया पोलर है, लोन पेयर से कोई मतलब ही नहीं है, H two O, pyridine वगैरह वगैरह, तब भी ये कूलम्बिकली खींचेगा। तो इनके हिसाब से ये एफ कूलम्बिक फोर्स है। तो आप ही बताएं वैलेंस बॉन्ड थियरी और क्रिस्टल फील्ड थियरी में बहुत का अंतर है कि नहीं? वैलेंस बॉन्ड थियरी कहता है मेटल और लिगेंड के बीच का बॉन्ड कोवैलेंट है, और लिगेंड फील्ड थियरी कहता है मेटल और लिगेंड का के बीच का बॉन्ड आयोनिक है। तभी तो कोटा फैक्ट्री वालों ने बोला कि ये कभी कोई बोलता है एटम इलिप्टिकल है, कभी कोई बोलता है गोल है, कभी कोई बोलता है एटम इंडिविजिबल है, कोई बोलता है एटम डिविजिबल है, कोई बोलता है एटम में इलेक्ट्रॉन वेव है। तो भाई तुम लोग पहले खुद तो सीख लो, तब जाके हम लोगों को बताओ। <laughs> तभी तो लोग परेशान है केमिस्ट्री से। न्यूटन भाई साहब सही थे, अच्छे थे। तो हिसाब किताब क्या है ना कि केमिस्ट्री में कोई भी एक पर्टिकुलर थियरी अपने आप में परफेक्ट नहीं है। मॉलिक्यूल की कुछ प्रॉपर्टीज किसी पर्टिकुलर थियरी से एक्सप्लेन हो सकते हैं, जबकि कुछ दूसरे प्रॉपर्टीज किसी दूसरे पर्टिकुलर थियरी से एक्सप्लेन हो सकते हैं। कोई भी थियरी अपने आप में परफेक्ट नहीं है। ना एटॉमिक स्ट्रक्चर में जाओ वहां, ना केमिकल बॉन्डिंग में जाओ वहां, ना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आओ यहां। ठीक है, तो बहुत सारी चीजें हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो valence bond theory covalent nature पे ही एक्सप्लेन कर सकता है उस प्रॉपर्टी को, जबकि बहुत सारे फीचर्स या प्रॉपर्टी ऐसे हैं जो क्रिस्टल फील्ड थियरी ही एक्सप्लेन कर पाता है, जैसे कलर वगैरह, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी वगैरह। तो आगे धीरे धीरे चीजें क्लियर होगी। इसी को तो साइंस बोलते हैं, एक की कमी पर दूसरे का खड़ा होना। ठीक है, एक कमियों पर, कुछ कमियों पर, एक थियरी के कुछ कमियों पर, ड्रॉबैक्स पर दूसरे थियरी का आना, यही तो साइंस है। इसी को तो तरक्की बोलते हैं, विकास बोलते हैं हम लोग।
चलिए, तो हमने क्लियर किया, इसीलिए हमने बोला बेटा कि अगर नहीं कुछ बोला जाए तो लिगेंड सामान्य तौर पर वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग कंसीडर किया जाए। लोग जो हल्ला करते रहते हैं, पूछे लिगेंड क्या है, किसी से बोलेगा लिगेंड क्या है, लिगेंड लोन पेयर देने वाला सब्सटेंस है, तो उसको बोलो ये बात तुम बोल रहे हो एकदम पक्का है, हाँ लिगेंड लोन पेयर देने वाला, तो उसको बोलो क्या पाई इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता है, हाँ? अगर उसको पता है तो बोलेगा हाँ हाँ पाई भी दे सकता है। बोला ऐसा थोड़ी ना डेफिनेशन होता है। फिर उसको बोला अच्छा चलो लोन पेयर देने वाला सब्सटेंस मतलब मेटल और लिगेंड का बॉन्ड कोवेलेंट होगा, हाँ कोवेलेंट होगा, तो उसको बोले फिर क्रिस्टल फील्ड थियरी पढ़ते क्यों, वहाँ तो आयोनिक बॉन्ड बोलते हो, हाँ आयोनिक बोलते हैं, तो फिर कैसे होगा, तो सुलझा के बोलो ना दोस्त, क्लैरिटी से कॉन्सेप्ट बोलो ना। क्या बोल रहा है, ligands are the substances capable to, according to valence bond theory, ligands are the substances capable to share their electron pairs, lone pairs or pi electron pairs with central metal, uh, with vacant hybrid orbital of central metal. और ये जो कोऑर्डिनेशन होगा that should be sigma coordination. Bonds could be pi और सिग्मा दोनों हो सकता है, लेकिन कोऑर्डिनेशन ये सिग्मा होगा। तो चलिए हमने आपको सिर्फ लिगेंड का डेफिनेशन समझाया। अब मैं आगे बढ़ता हूं लिगेंड्स के क्लासिफिकेशन में, वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग चलना है, हमने ये क्लियर कर दिया। आ जाओ, क्लासिफिकेशन Of Ligands. अब किस पर चलना है, वैलेंस बॉन्ड थियरी, हाइब्रिडाइजेशन और वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग। ध्यान से, लिगेंड्स को आपने अब इलेक्ट्रॉन पेयर देने वाला सब्सटेंस बोला। हो सकता है कि आपका लिगेंड एक इलेक्ट्रॉन पेयर दे, दो दे, तीन दे, चार दे, ऐसे। इसीलिए लिगेंड्स का नाम होगा monodentate ligand, bidentate ligand, tridentate ligand, इस तरह का। अच्छे से ध्यान से देखें, हमने बोला कि लिगेंड वैसा सब्सटेंस है जो क्या करेगा, अपना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है। तो पहली बात, लिगेंड अगर आपके मन में ख्याल हो सकता है, आपके दिमाग में ये आए कि लिगेंड वैसा ही सब्सटेंस कैसे क्यों नहीं हो सकता वैसा भी सब्सटेंस जो एक इलेक्ट्रॉन दे, दो इलेक्ट्रॉन ही क्यों देगा। पॉइंट क्या है बेटा, कंपाउंड्स जितने बनते हैं, ठीक है, लिगेंड टाइप की मैं बात कर रहा हूं अभी फिलहाल, मतलब वैसा कंपाउंड जिसको लो, जिसके पास जो लिगेंड का बिहेवियर शो कर रहा है वो डायमैग्नेटिक होते हैं मोस्टली 99.99%। तो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही उसके पास होएगा, वो सिंगल इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता है।
क्लियर है? दूसरी बात, जब भी एक आप कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं, बहुत सारे पॉइंट है, एक एक करके बोल रहा हूं। पहला पॉइंट क्या बोला? मोस्टली डायामैग्नेटिक होते हैं लिगेंड। तो लिगेंड जब डायामैग्नेटिक है तो उनके पास जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होगा देने वाला वो तो पेयर में होगा क्योंकि डाया है। दूसरा पॉइंट हमने क्या बोला, मेटल और लिगेंड के बीच का बॉन्ड कोवेलेंट। तो अगर ये कोवेलेंट है, अच्छे से सुनोगे तो कोवेलेंट बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसीलिए जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो एक के पास तो वैकेंट है, तो सामने से इसका मतलब दो आएगा, ये भी पॉइंट है। अब आ जाओ तीसरे बात पर, ऐसा नहीं होता है कि लिगेंड एक इलेक्ट्रॉन नहीं देता है, वन इलेक्ट्रॉन डोनर लिगेंड भी होता है, लेकिन वैसे कॉम्प्लेक्स की संख्या बहुत कम है, वैसे कंपाउंड्स की संख्या बहुत कम है। डाइथाइल जिंक बहुत सारे हैं ऑर्गेनोमेटेलिक के केस में आप पढ़ेंगे, वन इलेक्ट्रॉन डोनर भी हम लोग बोलते हैं लिगेंड को, लेकिन उसकी संख्या बहुत कम है। तो हम लोग जब भी लिगेंड को कंसीडर करते हैं, ऐसा दिमाग में आप नहीं लाए कि एक इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं दे सकते हैं। एमओटी में तीन तीन इलेक्ट्रॉन वाले भी बॉन्ड होते हैं, ऐसे लिगेंड्स भी होते हैं जो तीन इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, एनओ। आ जाओ इस बात पे, अगर बातें खुली है तो मैं बोल देता हूं। लिगेंड्स आप, अगर आपने बोला, अ, two electron donor ligands, general behaviour तो यही है बेटा, जनरल बिहेवियर तो यही है, लेकिन हमने बोला वन इलेक्ट्रॉन डोनर लिगेंड भी होता है, ये भी हो सकता है, लेकिन ये रेयर बिहेवियर है, ये रेयर बिहेवियर होता है, रेयर बिहेवियर है। एग्जाम्पल के तौर पे आर एम जी एक्स ये सब है। एग्जाम्पल के तौर पे diethyl zinc Z N C two H five whole two, example के तौर पे tetraethyl lead P B C two H five whole four है। ऑर्गेनोमेटेलिक में आपको मैं पढ़ाऊंगा। अब थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर भी हो सकते हैं, ये भी बहुत रेयर है, ये भी रेयर बिहेवियर है, बहुत ही रेयर बिहेवियर है। थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर भी हो सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे एनओ, आपने पढ़ा है एमओटी। एनओ में जो आप स्ट्रक्चर बनाते हो बेटा, याद करो ये वाला है। तो जब आपका एनओ के साथ मेटल का कॉम्प्लेक्स बनेगा तो ये तीन इलेक्ट्रॉन देगा। क्लियर हुआ? न्यूट्रल मतलब आप क्लियर बोलोगे neutral NO ligand is three electron donor ligand.
लेकिन ऐसे एग्जाम्पल क्या बहुत हैं? कम है। न्यूट्रल जो डोनर एनओ लिगेंड होते हैं वो थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर होते हैं, क्योंकि इसके पास ये दो बॉन्डिंग और एक एंटी बॉन्डिंग के कारण ये वाला आपका मोस्ट मतलब क्या बोलो वाइब्रेटिंग पेयर है जो मेटल के तरफ शिफ्ट होता है। लेकिन फिर भी हम मैं बोलूंगा इस बात को कि बेटा नहीं ज्यादा चीजों को बोले, आप सिंपली यही बोले कि लिगेंड का जनरल बिहेवियर टू इलेक्ट्रॉन डोनर होता है। ये रेयर केसेस हैं, ऐसा नहीं कि आपके सिलेबस में नहीं पढ़ना, आरएमजीएक्स भी पढ़ना है, डाइथाइल जिंक भी पढ़ना है, टेट्राइथाइल लेड पेट्रोलियम एडिटिव है ये भी पढ़ना है, और एनओ का भी लिगेंड आपको पढ़ना, बहुत सारे लिगेंड्स एनओ, एनओ के कॉम्प्लेक्सेस आपको जानने हैं, ठीक है। तो एनओ जब न्यूट्रल लिगेंड होगा, neutral NO ligand is three electron donor ligand, clear है। तो मैं आ रहा हूं अब, अ, लिगेंड के क्लासिफिकेशन में, अब टू इलेक्ट्रॉन डोनर पर बातें करूंगा। टू इलेक्ट्रॉन डोनर में बाई, अ, मोनोडेंटेट लिगेंड बोला जाएगा। मोनोडेंटेट लिगेंड किसको बोलोगे? जो सिर्फ एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे सकता है। बाइडेंटेट लिगेंड बोलोगे जो दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे सकता है। ट्राइडेंटेट बोलोगे, टेट्राडेंटेट बोलोगे। सर कहां तक जाएगा? बेटा बहुत आगे तक जा सकता है। हम लोगों के सिलेबस में हेक्सा के आगे नहीं जाना होता, डॉट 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 हमने लगा दिया। अब बाई के आगे सबको हम लोग पॉलीडेंटेट बोलते हैं, लेकिन बाई के आगे, बाई के पहले नहीं, पॉलीडेंटेट लिगेंड्स। क्लियर है? तो जनरली लिगेंड जब बोलेंगे तो आप यही बात बोलेंगे क्या कि इलेक्ट्रॉन टू डोनर लिगेंड्स ही, टू इलेक्ट्रॉन डोनर लिगेंड्स ही होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन देने वाले होते हैं। फिर हमने बोला कि ये मोनोडेंटेट होते हैं, बाइडेंटेट होते हैं, ट्राइडेंटेट होते हैं, टेट्राडेंटेट होते हैं। बाइडेंटेट के आगे सबको आप एक साथ क्या बोल सकते हैं? पॉलीडेंटेट लिगेंड्स बोल सकते हैं। क्लियर है? अगले पेज में आता हूं, अच्छे से आ जाओ। देखो, आपने सीखा कि bidentate ligand, sorry monodentate ligand, आपने सीखा बाइडेंटेट लिगेंड। अब क्या पॉइंट है? डेफिनेशन वगैरह लिखना बेकार की चीजें हैं, फिर भी एक लाइन लिख सकता हूं। Ligands capable to donate only one pair of electrons. इसी तरीके से आपका क्या आ जाएगा? बाइडेंटेट। क्या बोलोगे? Ligands capable to share their two electron pairs, ऐसे ही करके नहीं जाएगा जी, बिल्कुल सर, ट्राई टेट्रा इस तरह से जाएगा। अब इसकी दुनिया के लिए हम लोगों को एग्जाम्पल लेके चलना। नोमेनक्लेचर ये कहता है, नोमेनक्लेचर Of Ligands वो ये कहता है कि अगर आपका, ध्यान से सुनेंगे, नोमेनक्लेचर Of Ligands कहता है कि अगर आपका नेगेटिव लिगेंड है तो आप ओ सफिक्स लिगेंड के नाम में लगाएँ, अगर पॉजिटिव लिगेंड है तो आप, पहले एग्जांपल भी तो कर दूँ, एग्जांपल के तौर पे एग्जांपल भी देते जाऊँ, जैसे Cl माइनस क्लोरो या क्लोरिडो क्लोराइड से, Cn माइनस साइनिडो, क्लियर हो गया, साइनाइड से। अगर नेगेटिव लिगेंड है तो कौन सा सफिक्स? ओ सफिक्स। नोमेनक्लेचर कहता है अगर पॉजिटिव लिगेंड है तो ईएम सफिक्स। कौन सा जी sir? EM suffix. Positive ligand है तो ईएम सफिक्स। एग्जाम्पल भी कर लो, example, example NO plus, NO is nitrosyl, तो NO प्लस इज नाइट्रोसाइलियम, ठीक है। न्यूट्रल लिगेंड में मतलब लिगेंड पर अगर कोई चार्ज नहीं है तो कौन सा suffix? O suffix, sorry negative ligand में ओ सफिक्स, न्यूट्रल लिगेंड में ईएम सफिक्स, न्यूट्रल नहीं सॉरी पॉजिटिव, क्यों मिस कर जा रहा हूँ। अब है अगर न्यूट्रल लिगेंड है, किसी भी तरीके का सफिक्स इस्तेमाल नहीं होगा, नो सफिक्स। अब अच्छे से देखिए बेटा हमने क्या क्या बोला, फिर से रिपीट कर रहा हूँ। लिगेंड अगर नेगेटिव है तो ओ सफिक्स, लिगेंड अगर पॉजिटिव है तो ईएम सफिक्स, ठीक है, और लिगेंड अगर न्यूट्रल है तो नो सफिक्स। एक मिनट, एक मिनट, नो सफिक्स का यह मतलब नहीं है नो लगा दो, तुम लोगों का कोई भरोसा नहीं है।
कोई भरोसा नहीं है बेटा। नो एनी सफिक्स, किसी भी तरीके का सफिक्स नहीं होगा। अगर लिगेंड कैसा है, न्यूट्रल है। क्लियर है? तो आपने तीन चीजें नोमेनक्लेचर में देखी। अगर आपका लिगेंड नेगेटिव है तो आप ओ सफिक्स लगा के नाम बोलेंगे, अगर आपका लिगेंड पॉजिटिव है तो आप एम सफिक्स लगा के नाम बोलेंगे, और अगर आपका लिगेंड न्यूट्रल है तो आप किसी भी तरीके का सफिक्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। Negative O suffix, positive EM suffix और न्यूट्रल लिगेंड किसी भी तरीके का सफिक्स नहीं इस्तेमाल होगा। उम्मीद है आपको यह समझ में आया होगा। एग्जाम्पल करता हूं, पहला एग्जाम्पल लेता हूं NH3। ध्यान से देखें, ए नंबर NH3, ये न्यूट्रल लिगेंड है, तो न्यूट्रल लिगेंड में आपको सफिक्स इस्तेमाल नहीं करना है। तो क्या मैं अमोनिया का नाम, NH3 का नाम अमोनिया बोल दूं? इस लिगेंड का नाम? बिल्कुल नहीं। इसका नाम होगा एमीन बोल दूं? बिल्कुल नहीं। इसका नाम होगा एमीन, ए डबल एम। अच्छे से सीखे। क्यों सर, अमोनिया में क्या प्रॉब्लम है? सुनने में खराब लगता है क्या? अमोनिया में पॉइंट है, अमोनिया किसको बोलते हो? NH3, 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 बहुत सारे NH3 molecules के बीच जो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, उस क्लस्टर को, उस सिस्टम को, उस कॉम्बिनेशन को, उस नेटवर्क को आप अमोनिया बोलते हो। क्लियर हुआ? H2O is not water, mind it. H2O is not water, water is H2O. या कह सकते हैं water is the combination of many H2O molecules, where H2O molecules get interacted through hydrogen bonds. तो आपको समझना पड़ेगा, आप अमोनिया कब बोलते हैं? जब बहुत सारे NH3 hydrogen bond से जुड़े हुए हैं तो अमोनिया का गैस बनता है। यहां पर जो NH3 है, क्या उसमें अमोनिया वाली प्रॉपर्टी है? ध्यान से, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। ये NH3 अपना लोन पेयर सेंट्रल मेटल को कोऑर्डिनेट, क्योंकि ये लिगेंड है अब, तो ये सेंट्रल मेटल को लोन पेयर कोऑर्डिनेट करने जा रहा है, ये बंद गया सेंट्रल मेटल्स, ये फ्री नहीं है कि दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले। पता चला? अब ये दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकता बेटा, बिल्कुल नहीं बना सकता। तो आप इसको अमोनिया क्यों नहीं बोलेंगे, समझ में आया? आप यकीन मानो बच्चों को नहीं पता है कि क्यों NH3 को अमोनिया नहीं बोलते हैं, नहीं पता है।
तो NH3 को अमोनिया क्यों नहीं बोलते? क्योंकि ये कंपाउंड नहीं है, ये एक मॉलिक्यूल, आइसोलेटेड मॉलिक्यूल है लिगेंड। और जब ये लिगेंड बन गया NH3 तो अमोनिया की जो अपनी प्रॉपर्टी थी वो सारे प्रॉपर्टी उसके खो गए, वो नया चीज बना लिया, ये अब हाइड्रोजन बॉन्ड भी नहीं बना रहा है। एक एग्जांपल के तौर पे सोचो, मान लो हमने आपको कॉम्प्लेक्स पढ़ाया CONH3 whole six Cl thrice, पढ़ाया ना बेटा, CONH3 whole six Cl thrice, छह अमोनिया है बीच में, लेकिन कोई भी आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकता है। क्लियर हुआ? छह NH3 है, CONH3 whole six, लेकिन कोई भी आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकता, क्योंकि हमने बोला अब वो अमोनिया है ही नहीं, वो इंडिविजुअल मॉलिक्यूल है जिसकी पहचान, जिसका काम है लोन पेयर कोऑर्डिनेट करना, वैलेंस बॉन्ड थियरी के अकॉर्डिंग। इसलिए आप इसको अमोनिया नहीं बोलोगे। बाकी एमीन क्यों नहीं बोलोगे? क्योंकि एमीन ग्रुप होता है और एमीन इसका नाम पड़ा finally, A double M I N E. Clear हो गया? तो NH3 को आप एमीन बोलेंगे। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट। अब आ जाओ, कितना लोन पेयर दे सकता है? सर सीधी सी बात है, ये एक ही पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे सकता है, सिंगल। इसीलिए सर इसको आप मोनोडेंटेट लिगेंड बोलेंगे। उम्मीद है हमने अच्छे से क्लियर किया। बी नंबर में आता हूं लेके आपको H2O, ठीक है, अच्छे से देखें H2O। बी नंबर में लेके आ रहा हूं H2O। अब H2O का नाम आप एक बार फिर से क्या वाटर बोल सकते हैं? क्यों? ढेर सारे H2O जब हाइड्रोजन बॉन्ड से आपस में जुड़े रहते हैं और पानी बनाते हैं तब वाटर बोलते हैं। <laughs> क्लियर हो गया? तो इसका भी कुछ और नाम होगा, इसका नाम है एक्वा। क्या नाम है? एक्वा या एक्वो, नाम बदल दिया गया लिगेंड के तौर पे। तो वाटर और एक्वा में अंतर आपको समझ में आ गया। अगला पॉइंट, अब ये कितना डेंटेट लिगेंड है? इस पर सर दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, सर ऑक्टेट भी कंप्लीट है, ऑक्टेट कंप्लीट है, तो सर ये लिगेंड है। मैं पूछूं कि कैसा लिगेंड है, बोलो सर दो पेयर दे सकता है ये, ये बाइडेंटेट लिगेंड है। कैसा लिगेंड है? ना मुन्ना ना ना, ये मोनोडेंटेट लिगेंड है भाई साहब। सर यही तो प्रॉब्लम है, जब इनऑर्गेनिक पढ़ने में मजा आने लगे ठीक उसी वक्त आप पासा पलट देते हैं। अगले पेज में बता रहा हूं क्यों मोनोडेंटेट है, लेकिन हां ये बाइडेंटेट भी हो सकता है। कैसे, नेक्स्ट पेज में बताता हूं, आप पेजेस के स्क्रीनशॉट ले ले प्लीज।
क्या आप सीखने जा रहे हैं? H2O के पास दो पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन वो मोनोडेंटेट लिगेंड है कैसे? गौर करें, अच्छे से ध्यान। जब भी आप कोई सेंट्रल मेटल लें जिसके वैकेंट ऑर्बिटल में आपको H2O को लोन पेयर देना है, तो जरा आप गौर करें, आप ऐसे देंगे देंगे। अब इसका दूसरा जो लोन पेयर है वो इधर है, H इधर है और ये इधर है, क्योंकि इसकी हाइब्रिडाइजेशन आपकी sp3 है। तो ये एक टेट्राहेड्रल यूनिट है, ये जो है क्या है बेटा, टेट्राहेड्रल यूनिट है। तो आप ही जरा सोचिए, आपका ये एक पेयर यहाँ है, ये एक पेयर यहाँ है, और H2O में मैं बताऊँ आपको शायद मालूम ना हो, ये जो बॉन्ड एंगल है हंड्रेड एंड कितना है बेटा, हम्म, शायद हंड्रेड सिक्सटीन, हाँ हंड्रेड सिक्सटीन, ये बॉन्ड एंगल। कौन एंगल? लोन पेयर, इसको बॉन्ड एंगल नहीं बोलते, बॉन्ड एंगल तो ये है जो 104.5 है, ठीक है। तो आप जरा देखें कि आपका पेयर ये है, ये सामने जा रहा है, दूसरा पेयर ये है, वो इधर जा रहा है। तो आप ही सोचें कि कैसे एक समय में इस मेटल के पास दूसरा पेयर पहुँचे, इम्पॉसिबल। या तो आप ऊपर वाले पेयर से काम कर सकते हैं या आप नीचे वाले पेयर से काम कर सकते हैं, दो में से किसी एक ही पेयर से ना काम कर पाओगे। बहुत क्लियर सी बात है। या तो इसका बॉन्ड एंगल मैं मिस कर रहा हूँ कहीं, वन कैसे मिस कर गया पता नहीं, आज तक नहीं, कभी नहीं मिस किया था। बॉन्ड एंगल नहीं, मतलब पेयर के एक्सिस का बीच का एंगल है शायद। I think sp2 hybridised होता है उधर, तो sp2 hybridised है तो 120 ये 104 है ना, नहीं 120 पार होगा, 130 वगैरह होगा शायद, 130 डिग्री। निकालूँगा तो निकल जाएगा, लेकिन चलो कोई काम नहीं है। ये एंगल 120 से मैं बड़ा लिख देता हूं, सिंपल 120 से बड़ा है प्रोबेबली, हाँ।
तो लोन पेयर के बीच का एंगल ये जो है वो 120 से बड़ा एंगल है। तो आप ही सोचे कि ये वाला पेयर अब कैसे आपके इस चीज के पास पहुँच सकता है, मेटल के पास पहुँच सकता है। क्लियर हो गया? इसीलिए आपका एक बार में वो एक ही पेयर को ही दे सकता, दूसरा पेयर दे ही नहीं सकता। तो H2O क्या क्लियर हुआ? मोनोडेंटेट है। इतना ही नहीं, यहाँ से एक चीजें और सीखने को मिल रही है। एक एटम पर कितना भी पेयर क्यों ना हो, मेटल के सामने में कोई एक ही पेयर जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, let me tell, tell it again. ये मेटल है और ये लिगेंड है, ये वहाँ यहाँ लिगेंड है, तो ये सामने से देगा, तो इस मेट, ये लिगेंड है, ये मेटल है यहाँ, तो इसको ऐसे मिल रहा है, ये लिगेंड एटम है। अब इसके पास दूसरा पेयर इधर होगा, इधर होगा, उधर होगा, इसी पर तो दो दो पेयर नहीं होगा ना, मेटल तो यही होगा। इसीलिए किसी भी हाल में एक एटम पर कितने भी पेयर हो दे सकता है सिर्फ एक। एक एटम पर हमने बोला है, एक मॉलिक्यूल पे नहीं, मॉलिक्यूल पे नहीं बोला मैंने, एटम पे बोला। एक एटम पर कितने भी पेयर हो वो दे सकता है सिर्फ एक। तो ये तो मोनोडेंटेट लिगेंड क्लियर हो ही गया। कौन? H2O। अरे यार ये क्लियर हो ही गया। अब क्या है, ध्यान से, मैं H2O को बाइडेंटेट बिहेवियर इस्तेमाल कैसे कर सकता हूँ एज अ ब्रिजिंग लिगेंड। हाँ जी, ब्रिजिंग लिगेंड के रूप में। किसके रूप में? ब्रिजिंग लिगेंड के रूप में जब जाएँगे आप तो H2O बाइडेंटेट लिगेंड की तरह बिहेव करेगा। सर क्या हुआ ये एग्जांपल में ये सोचो, CO H2O whole six पर सिक्स प्लस, इस एग्जांपल को देखो, इसमें कैसा हिसाब किताब है। CO तीन H2O इसको पेयर दे रहा है, तीन H2O इसको पेयर दे रहा है, सॉरी एट लेना था और दो H2O बीच में। ठीक से देखें, पहले इसको साइड को बना लो। क्लियर हुआ? ये जो साइड वाला लिगेंड है ये कितना पेयर दे सकता है? सिर्फ एक। नहीं बेटा, ये कैसा लिगेंड हुआ? मोनोडेंटेट। अब बीच में आ जाओ, एक इसको दिया, एक इसको दिया। क्लियर हुआ? तो ये वाला जो ब्रिज H2O है, फिर ले लो, एक पेयर इसको दे दिया, एक पेयर इसको, लेकिन एक मेटल को तब भी नहीं दे पाया, दो मेटल की जरूरत पड़ गई। एक मेटल के केस में वो मोनोडेंटेट ही हो सकता, बाई नहीं हो पाएगा कभी। तो आपने क्या बोला? Bridge H2O bidentate ligand, bridge H2O bidentate ligand की तरह बिहेव किया। क्लियर हुआ आपका अच्छे से? तो आप सिंपली ब्रिज वाला केस तो नहीं बोलेंगे, सिंपली आप मोनोडेंटेट वाला बोलेंगे, क्योंकि एक मेटल वाला ही कॉम्प्लेक्स आप पढ़ते हैं। आपने जो कॉम्प्लेक्स कोऑर्डिनेशन स्टार्ट किया उसमें कॉम्प्लेक्स स्फीयर के अंदर कितना मेटल लिया, एक ना। तो जो जनरल कॉम्प्लेक्स मोनोन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स बोलते हैं एक मेटल वाले को मोनोन्यूक्लियर, तो उनके केस में तो H2O क्या आएगा, मोनोडेंटेट लिगेंड ही आएगा। मैं थर्ड एग्जांपल लेने जा रहा हूं, अच्छे से आ जाए पेज नंबर 10। सी तीसरा एग्जांपल ले रहा हूं मैं पिरिडीन, शॉर्ट में पीवाई, न्यूट्रल लिगेंड है इसलिए कुछ नहीं लगाया हमने, कोई सफिक्स नहीं। एमीन NH3 neutral ligand था, कोई सफिक्स नहीं। H2O aqua neutral ligand था, कोई सफिक्स नहीं। तो जब भी न्यूट्रल लिगेंड होगा कोई सफिक्स इस्तेमाल नहीं होगा, ध्यान दे। ये देखिए कितना डेंटेट लिगेंड, बहुत क्लियर मोनोडेंटेट। आपसे सवाल किया जाता है ये कितना डेंटेट लिगेंड है। अगला एग्जांपल आ जाए, नेक्स्ट। मान लो आपने लिया Cl minus, चार पेयर, नाम क्लोरिडो, लेकिन एक ही एटम पर चारों पेयर है। बोलोगे सर अभी अभी हमने पढ़ा एक एटम पर कितना भी पेयर हो उसमें से कोई एक ही मेटल के सामने जा सकता है, मोनोडेंटेट। एस डबल माइनस, छह वैलेंस, सही है। क्या लिखोगे? सल्फाइड, सल्फिडो, कितना dentate? Monodentate. O double minus, oxo या ऑक्सीडो, कितना डेंटेट? मोनोडेंटेट। OH माइनस, कितना पेयर? तीन पेयर ना जी, इस बार तीन पेयर आएगा। नाम हाइड्रोक्सो, कितना डेंटेट? हाइड्रोक्साइड से। नेगेटिव लिगेंड में सब में ओ, ओ सफिक्स, क्लियर है? तो सब में कितना डेंट, डेंटेट होते जा रहा है? सब मोनोडेंटेट।
अच्छे से आ जाए, नेक्स्ट ले लेता हूं। एन पर ट्रिपल माइनस, फाइव बैलेंस, थ्री माइनस तीन आ गया आठ, आठ ना बेटा, आठ में कितने पेयर सर? चार पेयर। क्या नाम हो जाएगा? नाइट्राइड से सर ओ लग जाएगा, नाइट्रिडो। अच्छा एनएच, ध्यान से एक हाइड्रोजन जोड़ दो, एनएच पर टू माइनस, अब कितना पेयर? तीन के जगह दो आ जाएगा, आएगा? एक हाइड्रोजन जोड़ दिया हमने, तो अब इसको बोलते हैं आईमाइड। क्या बोलते हैं? आईमाइड। तो आईमाइड से इमिडो बन गया ओ। ध्यान से एक हाइड्रोजन और जोड़ दो, NH2 minus, NH2 minus, अब कितना पेयर? सिर्फ एक पेयर कि दो पेयर? अच्छा उस पे चार था तो इस पे तीन ना आएगा जी, इस पे दो पेयर, क्या नाम हो जाएगा? एमाइड से एमिडो। क्लियर हो गया। और एक डाल दोगे तो अमोनिया हो जाएगा, तो एमीन हो जाता है। तो आप ये सब का लें, कितना डेंटेट लिगेंड है ये सब, सबके पास एक से ज्यादा, लेकिन एक ही एटम पर सारे पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। आप बोलोगे सर ये सारे के सारे आपके मोनोडेंटेट लिगेंड्स हैं। उम्मीद है आपको ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। आ जाइए नेक्स्ट ई नंबर मैं लेता हूं, ध्यान से। टू टू डैश बाईपिरिडीन, क्या लिया? Two two dash bipyridine, short में बी आई पी वाई बोलते हैं इसको। टू टू डैश बाईपिरिडीन लिगेंड के तौर पे हमने लिया। अच्छे से आ जाए बेटा, बढ़िया से सीखें। दो पिरिडीन है, सेकंड पोजीशन पे आप एक दूसरे के रिस्पेक्ट में ऐड करें, ये ले लो, सही है, एक यहां पे और एक यहां पे। अब जरा गौर करें, अब एक एटम पर दोनों पेयर नहीं है, दो एटम पर पेयर है, तो आपके मेटल के पास एक तरफ के वैकेंट ऑर्बिटल में ये पेयर कोऑर्डिनेट किया जा सकता है और एक तरफ के वैकेंट ऑर्बिटल में गौर किया आपने, तो ये एक इस तरह से रिंग बन गया। जरा देखिए कैसा रिंग बना, रिंग बन गया। कितना मेंबर का रिंग स्टेबल होता है सर? फाइव और सिक्स। ये कितने मेंबर का है? Five member.
तो आप बोलेंगे पहली बात ये कितना dentate ligand? Sir bidentate ligand, बहुत क्लियर है। दूसरी बात, फाइव मेंबर्ड स्टेबल रिंग है ये। रिंग बनने को आप चिलेशन बोलते हैं इस प्रोसेस को, रिंग बनने के प्रोसेस को चिलेशन बोलते हो, इसीलिए ये चिलेटिंग लिगेंड हो गया। ऐसे कॉम्प्लेक्स को चिलेटेड कॉम्प्लेक्स बोलते हैं या चिलेट्स बोलते हैं, चिलेटिंग लिगेंड, रिंग बनाने वाला। और ये स्टेबल रिंग बनेगा क्योंकि फाइव मेंबर्ड के स्टेबल रिंग होते हैं। तो इस तरह से आपने क्या देखा कि बाइपिरिडीन कितना डेंटेट लिगेंड निकला? सर बाइडेंटेट लिगेंड निकला। H2O monodentate, NH3 monodentate, chlorido, sulfido, hydroxo, oxo, nitrido, imido या एमिडो, ये सब कितना मोनोडेंटेट, एक ही एटम पे सारे पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे। पिरिडीन मोनोडेंटेट, बाइपिरिडीन, बाइडेंटेट। तो अगर मैं ले लूं बेटा नेक्स्ट नंबर में एफ नंबर लूंगा और पेज नंबर 11, ध्यान से, two two dash two double dash terpyridine, इसको शॉर्ट में टी ई आर पी वाई लिखा जाएगा। सर अब तो क्लियर हो गया, यह ट्राइडेंटेट हो जाएगा, क्लियर हो गया होगा आपका, नहीं हो जाएगा? ये ले लो, सही है, क्लियर है। मतलब तीन पिरिडीन इस तरह से हम लोग लगाएँगे, ठीक है। तो देखो बेटा ये मेटल है आपका, एक यहां से, एक यहां से और एक यहां से। ये भी एक पाँच मेंबर का रिंग हुआ, फाइव लिखने का मतलब है फाइव मेंबर का रिंग, और ये भी एक फाइव मेंबर रिंग हुआ, हुआ ना। तो इस तरह से ये कितना डेंटेट लिगेंड हुआ, ट्राइडेंटेट। तो स्ट्रक्चर जिसका जिसका आप धीरे धीरे इंपॉर्टेंट होगा मैं इंपॉर्टेंट लिख दूँगा, अभी तो आप लर्निंग वाले एग्जाम्पल पे हो। नेक्स्ट आ जाओ, पर अच्छा मैं करवा रहा हूं अब इंपॉर्टेंट वाला, इथिलीन डायमीन। आपने वर्नर्स थियरी में जो हमने क्वेश्चन दिया था उसमें बिस इथिलीन डायमीन करके था, बिस दो के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं इथिलीन डायमीन।
डायमीन, आप गौर करें डायमीन नहीं है, इस बार एमीन है, single M, amine double M ammonia NH3 के लिए आप लिखते हैं, इसको शॉर्ट में ईन। अच्छे से देखें, दो बातें चेक करनी है, इंपॉर्टेंट है। पहला कि इस लिगेंड का फॉर्मूला क्या होगा और दूसरा ये कितना डेंटेट लिगेंड होगा, दोनों बातों को चेक करना। आ जाए अच्छे से सीखें, बढ़िया से ध्यान दें। देख बेटा, इथिलीन क्या है, सी टू एच फोर, और डायमीन, एमीन ग्रुप ऐड करना है तो सी टू एच फोर में क्या ऐड करोगे, एन एच टू ना, क्या ऐड करोगे, एन एच टू ना, तो बहुत तो सिंपल हो गया। हाँ, फर्क क्या है, जो सी टू एच फोर नॉर्मल बनाते हो उसमें डबल बॉन्ड बनाते हो, बिल्कुल सर, लेकिन यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं बना सकते हो। अगर डबल बॉन्ड बनाओगे तो फिर दोनों तरफ एमीन ऐड कैसे करोगे, तो आपको सिंगल बॉन्ड करना होगा। तो ये किस तरह का फॉर्मूला होगा, देखिए ध्यान से, C C N N H two. Hybridisation बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन के अकॉर्डिंग चीजें मुड़ती हैं, बॉन्ड्स बेंड होते हैं। ठीक से देखो, तो आपके NH2 के पास एक पेयर आएगा, यहाँ भी एक पेयर आएगा, तो आप अगर मेटल को रखेंगे तो ये भी पेयर दिया जा सकता है और ये भी। एक दो तीन चार पांच, पांच मेंबर का एक स्टेबल रिंग तैयार हुआ, फाइव मेंबर्ड स्टेबल रिंग। तो इस तरह से आपने क्या देखा कि सर इथिलीन डायमीन एक बाइडेंटेट लिगेंड है जिसका दो डोनर साइट है N and N. Ethylene diamine एक, ये पूछा जाता है, इथिलीन डायमीन एक बाइडेंटेट लिगेंड है जिसके दो डोनर साइट है एन एंड एन, दो डोनर साइट्स हैं एन एन एन। फॉर्मूला ध्यान लाओ कैसे लिखोगे, इथिलीन सी टू एच फोर डायमीन, दोनों तरफ एक एक एन एच टू, तो इथिलीन डायमीन एक बाइडेंटेट लिगेंड है जिसके दो डोनर साइट्स हैं एन एंड एन। देखो चिलेटिंग लिगेंड जो होते हैं ये स्टेबल कॉम्प्लेक्स सामान्य तौर पे बनाते हैं। Usually chelated complexes, chelated complexes समझ रहे हो, बाइडेंटेट ट्राइडेंटेट वगैरह वाले। Chelated complexes are more stable than, अच्छे से बेटा देखिएगा, more stable than monodentate ligand complexes. सामान्य तौर पे हमने बोला कि चिलेटिंग लिगेंड्स जो होते हैं वो स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं मोनोडेंटेट लिगेंड कॉम्प्लेक्सेस के रिस्पेक्ट में। मतलब एग्जांपल के तौर पे अगर मैं लिखूं C O N H three whole six triple plus, ठीक है, और मैं लिखूं C O E N whole three triple plus, क्या डिफरेंस अच्छे से देखो। यहाँ एक NH3 एमीन आपका एक पेयर दे रहा है, तो टोटल कितना पेयर रिसीव किया इसने, 6 पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिसीव्ड। अच्छे से देखिएगा बेटा, इसी को valence bond theory coordination number बोलता है, इसी को valence bond theory coordination number. आप वर्नर्स थियरी जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पे कोई लोन पेयर का देने लेने का खेल था नहीं, तो वहाँ सिंपली कोऑर्डिनेशन नंबर किसको कह दे रहे थे, number of ligands. Number of ligands तो 6 है, लेकिन वैलेंस बॉन्ड थियरी कहता है नंबर ऑफ लिगेंड्स नहीं, कितना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेटल ने रिसीव किया, that is coordination number. Let me repeat it again, कितना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेटल ने रिसीव किया, दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर। अब वहाँ पे देखो लिगेंड्स तो 3 ही है, तो क्या कोऑर्डिनेशन नंबर 3 बोल दिया जाए? नहीं सर, आपने बोला कि कितना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन रिसीव किया मेटल ने, तो इथिलीन डाइएमीन का एक मॉलिक्यूल 2 पेयर दे रहा है, चूँकि ये बाइडेंटेट लिगेंड है, इसीलिए 3 मिलके सर यहाँ भी 6 pair of electrons received. Clear हुआ? इसीलिए सर कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होगा। मैं अब खेल समझा रहा हूँ आपको, पेज नंबर 12 आ जाइए, वीडियो पर बने रहें इस पार्ट के लास्ट पेज पर आ जाइए बेटा अच्छे से। मान लो कि आपने ये कॉम्प्लेक्स लिखा CO NH3 whole 6 पर ट्रिपल प्लस, सही है। अब मैं अमोनिया को हटा के यहाँ इथिलीन डायमीन बाइडेंटेट लिगेंड वाला एक कॉम्प्लेक्स तैयार करना चाह रहा हूँ, तो बोलोगे सर इसमें क्या है, आप चार मो, सॉरी, 3 मोल इथिलीन डायमीन डाल दें एक्वस, ठीक है, तो सर आपका एक नया कॉम्प्लेक्स बन के तैयार है COEN होल थ्राइस। सही सेकंड बेटा, अभी भी कोऑर्डिनेशन नंबर सर 6 है क्योंकि 6 पेयर मिला है, और यहाँ भी कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, हमने बताया था कोबाल्ट 3 प्लस का कोऑर्डिनेशन नंबर 6। अब कौन बाहर आ गया सर, 6 मोल जो अमोनिया है आपका एक्वस सॉल्यूशन में बाहर आ गया। अब इस चेंज को देखें जरा, आपका जो भाई साहब रिएक्टेंट था वो कितना मोल था, रिएक्टेंट सर 1 मोल ये और 3 मोल ऐड किया, प्लीज 1 मोल ये और 3 मोल ऐड किया, सर ये रिएक्टेंट 4 मोल्स था। बेटा प्रोडक्ट कितना मोल है सर, 6 मोल तो अमोनिया बाहर निकल गया और 1 मोल आपका सर नया कॉम्प्लेक्स बना बाइडेंटेट लिगेंड वाला, सर टोटल 7 मोल्स। तो क्या डिफरेंट हुआ सर, ये तो साफ पता चल रहा है साफ सर पता चल रहा है कि इंट्रॉपी चेंज बढ़ गया काफी तेजी से, चार मोल सेवन मोल्स में चला गया, ऑलमोस्ट दुगुना होने जा रहा है। अगर इंट्रॉपी चेंज बढ़ गया तो delta G equals to delta H minus T delta S. जब इंट्रॉपी चेंज बढ़ गया तो ये वाला फैक्टर बहुत तेजी से बढ़ गया, तो ये वाला फैक्टर बहुत तेजी से घट गया। और आप डेल्टा जी को फिर आगे लिखने वाले हैं minus NRT log K F. अच्छे से देखिए तो जब ये डेल्टा जी कम हो गया तो आपका के एफ की वैल्यू इसका मतलब बढ़ गई यहाँ पे, वो अगर घटा तो इसका मतलब ये बढ़ा क्योंकि नेगेटिव में है तो के एफ बढ़ गया। तो इससे क्या कंक्लूजन निकला सर, ये तो साफ पता चल गया कि के एफ इंक्रीजेज लार्जली। तो बेटा अभी तो हमने बोला भी था इंक्रीजेज लार्जली, और के एफ फॉर्मेशन कांस्टेंट लार्जली बढ़ने से स्टेबिलिटी बढ़ गई, मैंने साबित कर दिया। अब मैं इस कॉम्प्लेक्स के स्टेबिलिटी कांस्टेंट के बारे में बातें करूं, मैंने पीछे पढ़ाया था वैसे, इस कॉम्प्लेक्स का स्टेबिलिटी कांस्टेंट है K F ten to the power thirty five, काफी स्टेबल कॉम्प्लेक्स है। अब इस कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेशन कांस्टेंट की भी सर बातें कर लो, इस कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कांस्टेंट है ten to the power forty five का। अब आप ही जरा सोचे कि क्यों ये कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल हुआ या नहीं। तो चिलेटेड कॉम्प्लेक्स का जब फॉर्मेशन होता है, मोनोडेंटेट लिगेंड कॉम्प्लेक्स को वो आ, से चिलेटेड बन रहा है, तो ऑब्वियस एंट्रोपी चेंज बढ़ने के कारण डेल्टा जी काफी घटता है। आप इसलिए बोलते भी है कि जो रिंग का फॉर्मेशन होता है, चिलेशन होता है, साइकिल का फॉर्मेशन होता है, उससे स्टेबिलिटी बढ़ती है। लेकिन हाँ, रिंग एक प्रॉपर मेंबर्स के साथ बनने चाहिए, पांच या छह मेंबर के रिंग स्टेबल होते हैं। तो दोस्तों आज के इस पार्ट में लिगेंड के इंट्रोडक्शन में हमने बहुत सारी चीजें आपसे डिस्कस करी, आप स्क्रीनशॉट भी साथ में ले सकते हैं। हमने डिस्कस किया कि H2O के बारे में, H2O monodentate ligand है, H2O किस तरीके से ब्रिज लिगेंड के पर आएगा तो वो बाइडेंटेट हो सकता, अदरवाइज मोनोडेंटेट ही लिगेंड रहेगा। हमने डिस्कस किया है फिर पिरिडीन के बाद, आप स्क्रीनशॉट लेते जाए, पिरिडीन और बाकी वैसे एग्जाम्पल को हमने लिया है जहां पर कि आपका एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन पेयर है सेंट्रल एटम पर, लेकिन कितना भी हो एक एटम पर सारे के सारे क्या होंगे आपके, वो मोनोडेंटेट लिगेंड्स होंगे। Two two dash bipyridine bidentate ligand, हमने अगले पेज में two two dash two double dash terpyridine लिया, वो ट्राइडेंटेट लिगेंड है। इथिलीन डायमीन हमने लिया, आ, वो आपका जो है बाइडेंटेट लिगेंड निकला, और बाइडेंटेट लिगेंड जो यूजुअली चिलेटेड कॉम्प्लेक्सेस होते हैं पॉली बाइडेंटेट ट्राइडेंटेट वाले, वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं। हमने इसको एक कॉम्प्लेक्सेशन प्रोसेस के थ्रू आपको दिखाया है। तो उम्मीद है आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा, आपने बहुत सारी चीजें मजेदार तरीके से सीखी होंगी। कैसा रहा ओवरऑल लेक्चर? तो मैं यहाँ पे विदा लेता हूं आप लोगों से ये पूछते हुए, और उम्मीद करता हूं कि वर्नर्स थियरी के क्वेश्चन को आप सॉल्व कर ले चुके होंगे, और या अगर आपने नहीं किया अभी भी तो आपको मैंने आंसर्स भी दे दिया, आप उसको सॉल्व कर लेंगे। अगले लेक्चर में लिगेंड के क्लासिफिकेशन में हम लोग और भी जम के बातें करते हैं। थैंक यू सो मच, ऐसे ही प्यार करते रहे हमसे। अलविदा।